Assalamualaikum, मैं हुझार Aysan Abdullah Patel Last class में हम लोगों ने 1st year Mathematics Solution of Triangles Chapter 12 12.2 स्टार्ट की थी Question No.8 करेंगे प्लास्टिक स्ट्रिप वन मीटर लॉंग प्लास्टिक स्ट्रिप जो है वो वन मीटर लॉंग है इस तो बेंट फ्रॉम आईसॉसलिस ट्राइंगल इसको बेंड करके इसको मोड के हमें बनाना है एक आईसॉसलिस ट्राइंगल आईसॉसलिस ट्राइंगल वो ट्राइंगल होता है जिसमें दो साइडे एक्वल होती है जब दो साइडे एक्वल होती है तो जहर सी बाते दो एंगल भी एक्वल होगे वो कह रहा है इसका जो larger angle है वो कितना है 95 degree वो कह रहा है बकिया side की length निका लो तो हमने 1 meter की जो इस strip है इससे हमने एक triangle बना लिया जिसमें हमने larger angle जो है वो कामा ले लिया C पे तो B के सामने वाला B नहीं पता A के सामने वाला A नहीं पता और C के सामने वाला C नहीं पता ना A पे अलफा पता है ना B पे बीटा पता है बस हमें इतना पता है कि A और B बराबर है क्योंकि larger angle हमने 95 को लिया है तो larger side भी C होगी A और B क्यों बराबर लिया है? क्योंकि आई सॉसलेस ट्राइंगल है जब A और B बराबर है तो obviously बात है क्योंकि अनके angles भी बराबर होगी और गामा कितना दियावा है मैं 95 लिया एक और बात given है कि हमने जो मोडा था वो एक मीटर की strip को मोडा था तो sides की जो भी length होगी उनका sum 1 मीटर के बराबर होगा जनाब alpha हमें unknown है बीटा alpha के बराबर है गामा 95 के बराबर है तो अगर मैं यहां से alpha की value नकालो यह दर जाकर माइनस हो जाएगा तो बटा alpha बराबर हैगा 42.5 degree alpha और beta दोनों बराबर है तो हमारे पास alpha और beta की value आगए हमने देखा कि a upon sin alpha बराबर है c upon sin गामा के अगर मैं यहां से c नकालों तो यह c बराबर आएगा a into sin gamma upon sin alpha क्योंके मुझे गामा की value पता है 95 और alpha की value पता है 42.5 इससे होगा यह कि मेरे पास c आजाएगा in terms of a तो हम करते हैं sin 95 upon sin 42.5 यह हो जाएगा 1.474 a ऐसा करने से क्या हुआ ऐसा करने से यह हुआ कि हमें यह बात पता है कि a प्लस b प्लस c equation 1 यह बराबर है बन के तो a तो a b भी जो है वो a के बराबर और c कितना है 1.474 a तीनों को अड़ करेंगे यह जगा 3.474 a इसमें हमने 2 एड़ करती है 3.474 हो गया अब अब अधर जाकर यह 1 से डिवाइट हो जाएगा तो a बराबर आएगा इसका इन्वर्स that is 0.287 मीटर्स तो बटा जितना a है उतना ही b है और equation 1 में हमें पता है कि a plus b plus c बराबर है बन के तो a plus a plus c बराबर है बन के तो c बराबर है 1 minus 2a के तो जाएगा 1 minus 2 into 0.287 जाएगा 1 minus 2a 0.2 तो जनाब c आया 0.424 मीटर्स अल्हाब्दल्लम 12.2 हमने खतम की नेक्स्ट क्लास में 12.3 करेंगे further more videos के लिए सब्सक्राइब कीजे मेरा चैनल सराहसन अबदुल्ला पतेर